मूंग दाल दूली हुई मूंग दाल है उसको ओवरनाइट सोक किया है वैसे 3-4 आर्स भी कर सकते हैं क्योंकि मुझे अर्ली बनाना था तो मैंने इसको ओवरनाइट सोक किया है और यह अच्छे से सॉफ्ट गल गई है और इसका पानी मैंने स्ट्रेंड कर दिया है तो आप देख सकते हैं हमें इसको भीगोने से पहले 2-3 बार धोना होगा फिर लिया है मैंने यह हिंग जो आप पीसने के बाद भी डाल सकते हैं एक हरी मिर्चली है एक इंच अद्रक लिया है और एक चम्मत जीरा जो मैं इसी के अंदर डालने वाली हूं और फ्लेवर यकीन मानिए बहुत अच्छा आता है तो हम सबसे पहले इसको ग्राइंड करे तो यह दाल डल गई है और अब हम इसमें यह जीरा यह अध्रक और हरी मिर्च यह डाल देगे आप राी करके बताई गा कि इसा बना क्यूंकि जब तक आप कहांगे नहीं तब तक का Sig fact पता नहीं चलेगा और यह डालेंगे हम इसमें हीम कि यह वाला हीम थोड़ा बडरह आ तो यह मैं टू पिंच के करीब डाल रही हूं इसकी खुश्बु बहुत अच्छी आती है और यह फाइदा करता है तो अब हम इसको ग्राइंड कर लेते हैं देखिए हम इसको रुक रुक कर चलाएंगे थोड़ा थोड़ा रुक कर और जितना थोड़ा पानी डालने की जुर तो आप अपने हिसाब से कम जादा कर सकते हैं और देखिए फ्रेंड्स यह बहुत परफेक्ट जो है पिस गया है बिल्कुल अच्छा है इसी तरह से हम यह पूरी दाल पीस लेंगे वन टिबल स्पून पानी डाल कर मैंने इसको एक बार और चलाया है क्योंकि वह थोड़ा दरदरा ठा और अब यह पौफेक्ट है देखिए आब हम इसको बार में निकालते हैं है मैस अपहिने ब्ले लिया है यह देखिए आदा घंटा रखने के बाद यह कुछ इस तरह की फ्लोफी हो गई है यहनी हमें डाल जो हbor वो आदा गंटा इस तरह से रखनी है, आप देख सकते हैं काफी fluffy हो गई और आदा गंटे के बाद ही हमें इसका बनाना है तो अब हम बना रहे हैं ब्रेट के दाल वाले टोस्ट, आपने पहले बेशन के टोस्ट खाए होंगे, लेकिन ये दाल वाले टोस्ट नहीं खाए हैं, बहुत यमी हैं, जरूर ट्राई कीजेगा, तो ये हमने दाल जो है इस तरह से बैटर बना लिया है, जैसे हम मॉंगलेट क बनाते हैं, बिल्कुल उसी तरीके से, और अब हम इसमें ये आधा कटी हुई बारिक शिमला मिर्च लेंगे, जो फ्रेश है बिल्कुल, इसको इसमें मिक्स करेंगे, साथ में एक छोटी प्याज को और एक हरी मिर्च को हमने बारिक काट लिया है, आप देख सकते हैं, इसक बारिक शाफ कर लिया है, और उसको फिर चॉप किया है, इसको भी हम इसमें डाल देंगे, आप गाजर कस्के डाल सकते हैं, जो भी आपको सबजियां पसंद हैं, वो आप मिलाकर इसको डाल सकते हैं, और इसमें अब हम डालेंगे, स्वाद के अनुसार थोड़ा नमक, थोड़ा सा मैं इसमें पानी डालूँगी, इसको थोड़ा हम पतला करेंगे, थोड़ा सा फ्लोईन कंसिस्टेंसी हो इसकी, और यहां पर आप इसमें नमकोगरा चेक कर लेंगे, मैं इसमें रेड चिली नहीं डाल रही हूँँ, मैंने ब्लेक पेपर और यह ग्रीन चिली यानि काली मिर्च और हरी मिर्च को काटके डाला है देखिए कुछ इस टाइप का ये बैटर हो जाना चाहिए देखिए पैंग को हमने गरम होने डख दिया है उसमें हम डाल रहे हैं थोड़ा सगी बहुत ज़्यादा हमें नहीं डालना है 1 4 टी स्पून के करीब यह मैंने ली है ब्राउन ब्रेड आप कोई भी ब्रेड ले सकते हैं दो पीस ही हमें आपको बना कर बता रही हूं और यह बहुत हेल्दी लगने वाला है यह हमने ले ली है ब्रेड और अब हम इसके उपर यह मिश्रन जो है वो पतली लेर लगाएंगे इसकी बहुत मोटी नह कीजिए चाट मसाला और गरम मसाला यह सब मत कीजिए बिलकुल दाल का फ्लिवर आने दीजिए एक बार मेरे तरीके से बना कर देखिए इसको बहुत यमी लगेगा देखे चारो तरफ से हम ऐसे फैला लेंगे और इसको उल्टाय से डाल देंगे अब हम इसको गैस पर रख कीजिए कितनी वेजटेबल से हैं देखे इतना अच्छा लग रहा है और फ्लेम जो है आपको वह स्लोटू मीडियम ही रखनी है उसको ज्यादा तेज नहीं करना है क्योंकि हमें ये दाल जो है वह पकानी है बेशक इसका गोल जो है वह पतला है लेकिन फिर भी हमें इस अब हम इसको थोड़ा देर ऐसे ही छोड़ देंगे कुछ डॉप्स घी के हम इस साइड भी डाल देंगे ताकि जब हम इसको पल्टेंगे तो ये अच्छे से नीचे से सिख जाएगा और अब हम ये इस पैचुला की मदद से इसको पल्टेंगे ये देखे बहुत बढ़िया क्रिस्पी हम दोनों तरफ से करेंगे बट अभी इसको एक तरफ से सिख जाने ने देखो आप देख रहे हैं अच्छा लग रहा है ना बहुत ही बढ़िया अब हम इसको इदर से पलटते हैं देखे स्मोथ्ली इधर खिषक रहा है ये देखे कितना अच्छे से इसका यानि हम जो इसको दाल को बहुत अच्छे से पका लेंगे फिर क्रिस्पी करेंगे तो अभी हमने दो मिनट तक ही इधर से सेका है और अब हम इसकी थोड़ी सी फ तब हम इसको शुरू करेंगे अब हमने फ्लेम को कर दिया है हाई और अब हम इसको दोनों तरफ से क्रिस्पी होने तक सेकेंगे यह देखें कलर चेंज होना शुरू हो गया है बहुत बढ़िया लगने वाले हैं यह बेशन के टोस्की जगे बहुत अच्छे लगेंगे इनको ट्राइ करके देखिएगा दोनों तरफ से उलट पलट के हम इसको सेक रही है आप देखिए कितना क्रिस्पी हो गया है इसी तरह से और थोड़ा से हम ब्राउन करते हैं और फिर इसकी प्लेटिंग करते हैं देखिए यह परफेक्ट हो गया है हमने इसको ऐसे दबा दबा कर सेख लिया है कि दोनों तरफ से देखें दोनों तरफ से बहुत अच्छा हो गया है अब हम इसको निकाल लेते हैं और यहां रख लेंगे और ऐसी ही हम एक दूसरा सेंविच बनाएं दूसरा टोस्ट बनाएंगे सेम प्रोसिजर उसी तरह से एक पत्ली सी लेर लगानी है आप चाहें तो उसको हाथ से भी ऐसे स्प्रैड कर सकते हैं किनारे मैंने नहीं लगाए हैं ताकि किनारे जो है वो कच्छे ना रहें इस तरह से करके देखेगा यह भी बहुत अच्छा है किनारे आप साइड से कवर मत कीजिए तो आपको किनारे सेखने की वो तवे पे ज़रुत नहीं पड़ेगी और यह बहुत अच्छा लगेगा अगर आप किनारे पे लगाएंगे तो आपको अधर से भी सिखना पड़ेगा यह अगर डी फ्राइ कर रहे हैं कोई पकोड़ा टाइप बना रहे हैं तो आप उस तरह से लगा लीजिए आपको यह मेरी रेसिपी पसंद आएगी और आप इवनिंग स्नैक्स या ब्रिक्फास्ट में जरूर ट्राइ करेंगे मैं बहुत मेहनत करके यह रेसिपी लेके आती हूं आपके लिए अगर आप पसंद करते हैं और आपका कमेंट मुझे मिलता है तो मुझे बहुत खुशी होती है यह देखिए अब हम इसको धीमी आज पे काफी देर के लिए पकने देंगे यानि 2-3 मिनट्स के लिए इसको आप आराम से पकने देंगे कि घभ तक हमारा बूसरा भाट तोस सीख रहा है तब तक हम इसको कट करते हैं इस तरह से पकड़ के आप इसको कट करेंगे और यह देखिए बिल्कुल अच्छे से सिखा हुआ है कहीं भी आपका बिल्कुल चिपक नहीं रहा है आप मन चाही शेप में इसको कट कर सकते हैं आप फोर स्कुर्ण बना सकते हैं आप ऐसे लंबे स्टिक्स के रू इधर यह ब्रेड का किनारा है जो बिल्कुल ऐसी स्मूथ दिख रहा है तो ज़रूरी नहीं है आप उसके किनारे कवर करें यह मैं आपको टिप दे रही हूं ताकि यहां पे कच्छा नहीं लगेगा फिर आपका अच्छे से सिख जाएगा तो अभी एक ब्रेड और से लेते ह कितना अच्छा कलर आया है तो अब हम इसको निकाल लेते हैं और प्लेटिंग करते हैं तो इसको निकाल लिया है और इसको भी हम ऐसे कट कर लेते हैं बहुत सॉफ्ट है अंदर से ब्राउन ब्रेड है बहुत यमी लगने वाला है आज ही ट्राई कीजिए अभी बहुत गरम है तो धीरे से हम इसको कट कर रहे हैं और यह लिए परफेक्ट कितना अच्छा बना है जाली दार और इधर से देखें ब्रेड के साइड में कोई जुरती है ब्रेड को साइड से कट करने की यह मैं आपको बार बार बता चुकी हूँ अब हम लेते हैं अपनी ट्रे यह मैंने ट्रे ली है इस पर थोड़ा सा मैंने रेड चिली को स्प्रिंकल कर दिया है और बीच आशा करती हूं के आप जरूर ट्राइ करेंगे बहुत गरम है बहुत बढ़िया जरूर ट्राइ कीजिए थेंक्यू सो मच फो वाचिंग मैं रेसिपीज कर दो का है की बहुत है बहुत कर दो कि युदे बहुत बहुत मैं अचर मैं जरू आप सेग्ट को शुदेया जरूर टाइज सेट।